दोस्तों, post matric scholarship college verification complete होने के बाद आप लोगों को बता दें Payment Kab आने वाला है। दोस्तों, हम आप लोगों को बता दें पेमेंट आना स्टार्ट हो चुका है Post Matric scholarship का, और आप लोगों को किस प्रकार से अपना पेमेंट चेक करना है और वेरिफिकेशन कहाँ तक आप लोगों का पहुँचा है वो भी आप लोगों को कहाँ से चेक होगा वो भी हम आप लोगों को दिखाते हैं। साथ ही पेमेंट कितना आने वाला है आपका और कब आएगा वो भी हम आपको दिखा देते हैं। और दोस्तों, हम आप लोगों को बता दें वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नया सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चलिए दोस्तों, वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं और चलते हैं हम गूगल क्रोम ब्राउज़र पे। वहाँ पे आपको Post Matric scholarship का आपको पोर्टल पे लॉगिन करके दिखा देते हैं और पेमेंट कहाँ से आने वाला है और कब आने वाला है और कितना आने वाला है वो भी हम आप लोगों को पूरा जानकारी दे देते हैं। तो हम यहाँ पे आ चुके हैं Post Matric scholarship के वेबसाइट पे और इस वेबसाइट पे आने के बाद आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन कर लेना है। स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं मुख्यमंत्री पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग B C E B C का यहाँ पे आपको शो करेगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे थोड़ा टाइम लेगा। टाइम लेने के बाद आपके सामने यहाँ पे ओपन होकर के सारा कुछ आ जाता है। तो अब यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। पहले लॉगिन फॉर ऑलरेडी रजिस्टर्ड पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको आईडी पासवर्ड डालना है और आईडी पासवर्ड डाल के इनको लॉगिन कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ पे लॉगिन करके दिखा देते हैं। यूज़र आईडी और यूज़र पासवर्ड डालने के बाद आप लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद आप लोगों के सामने इस प्रकार का होम पेज ओपन होकर के आ जाता है। यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपका सारा डिटेल्स वगैरह शो करता है। यहाँ पे जो हम फर्स्ट ईयर का अप्लाई किए हैं वो यहाँ पे शो कर रहा है बाईस तेईस का। यहाँ पे अब दिखा देते हैं हम, यहाँ पे P M S I D जो वगैरह सारा कुछ दिया हुआ है। साथ ही यहाँ पे देख सकते हैं आप लोगों को स्टेटस बार यहाँ पे एक शो कर रहा है। स्टेटस पास बार में आप लोगों को दिखा देते हैं कि आप लोगों को जो भी यहाँ पे प्रक्रिया है वो यहाँ पे वेरिफिकेशन का जो प्रक्रिया होता है वो प्रक्रिया यहाँ पे दिया गया। अभी बाद डिस्ट्रिक्ट भेजा जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन फर्स्ट में दिया गया, उनके बाद फिजिकल कमेटी स्टेटस यहाँ पे देख सकते हैं पेंडिंग है रिमार्क में। यहाँ पे उनके बाद आता है आपको लोगों को इंस्टीट्यूट डिस्ट्रिक्ट मेकर, उनके बाद इंस्टीट्यूट डिस्ट्रिक्ट चेकर, इनके बाद जाके आपके अकाउंट में पैसा डलता है। जिसका भी इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन हो गया है, कंप्लीट अप्रूव हो गया, उनको वेट करना है और बहुत जल्दी आप लोगों के अकाउंट में पैसा आ जाएगा। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि Post Matric scholarship का पेमेंट आना स्टार्ट हो चुका है। जैसे ही फिजिकल कमेटी स्टेटस अप्रूव होता है उनके जस्ट बाद ही इंस्टीट्यूट डिस्ट्रिक्ट मेकर का भी हो जाता है। पहले आप लोगों को फिजिकल वेरिफिकेशन में ही थोड़ा सा समय देना होता है। अगर आप लोग सेकेंड ईयर के लिए भी किए रहेंगे तो यहाँ पे आपको नीचे में वो भी आपको शो करेगा, उसका भी आपको यहाँ पे पेमेंट स्टेटस शो कर दे।
तो दोस्तों I hope कि आप लोगों की छोटा सा इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल में सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। मिलता है आप लोगों से नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, टाटा बाय बाय।